हेलो फ्रेंड्स, आइए आज पार्टिसिपल की एक्सरसाइज जो है, एक्सरसाइज बारह, ये क्लास बारह एक्सीलेंट के ग्रामर के बुक से लिया गया है। इसके रूल्स और एग्जाम्पल मैं ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, अगर आप उन नहीं देखे हैं वीडियो तो ज़रूर देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी दे दूँगा। और साथ के साथ मैं इसका आंसर बता रहा हूँ और बताते समय भी मैं रूल्स एक्सप्लेन कर दूँगा ताकि आप डायरेक्ट भी देखें तो भी आपको समझ में आ जाए। देखिए, पहला वाक्य है the school will remain close for a week. तो इसमें क्या करेक्ट करना है, करेक्ट ये करना है, क्लोज में आप डी जोड़ दीजिए, क्लोज्ड हो जाएगा, ठीक है। The school will remain closed, क्योंकि रिमेन के साथ जो है यहाँ पास्ट पार्टिसिपल लगेगा, क्योंकि ये यहाँ will remain तो वर्ब है, वर्ब के बाद जो है यहाँ एडजेक्टिव की जरूरत है, तो क्लोज्ड कर देंगे, वर्ब की थर्ड फॉर्म जो है पास्ट पार्टिसिपल और एडजेक्टिव काम करती है, तो इसलिए the school will remain closed for a week, एक हफ्ते से स्कूल, एक हफ्ते फार्मिस तक भी होता, एक हफ्ते तक स्कूल बंद रहेगा, ये इसका अर्थ होगा। आपका दूसरा वाक्य है trying to copy the teacher caught him, माने नकल करते समय अध्यापक ने उसे क्या किया, पकड़ लिया। तो अब जब इसको वाक्य को आप हल करेंगे तो इसमें आपके एक्सीलेंट में जो है पार्टिसिपल के लास्ट रूल में दिया गया है कि अगर एक काम के दौरान दूसरा काम किया जाए तो उसमें वाइल का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो इसमें पार्टिसिपल का संबंध किसी मतलब कि नाउन या प्रोनाउन से अवश्य होना चाहिए। तो ट्राइंग टू कॉपी माने कॉपी करने का प्रयास कर रहा था, तो कौन प्रयास कर रहा था, जो प्रयास कर रहा था वो सब्जेक्ट लिखना जरूरी होता है। तो the teacher caught him, अध्यापक ने उसे पकड़ लिया, तो जिसको पकड़ लिया वही तो क्या कर रहा है, कॉपी कर रहा है। तो इसको दो तरीके से बना सकते हैं, दोनों तरीके मैं बता दे रहा हूँ। पहला तरीका वाइल करेंगे, क्योंकि एक काम के दौरान दूसरा काम भी हो जाता है तो हम वाइल लगाते हैं। तो वाइल के बाद ही लगाएंगे, फिर वाज लगाएंगे। While he was trying to copy comma the teacher caught him, तो एकदम आपका वाक्य सही हो जाएगा कि जब वह कॉपी कर रहा था, नकल करने का प्रयास कर रहा था, तब अध्यापक ने उसे पकड़ लिया। तो ये तरीका है, तो वाइल ही वाज लगा दीजिए। दूसरा तरीका क्या है, क्योंकि ही सब्जेक्ट आ जाना चाहिए। दूसरा तरीका है कि ट्राइंग टू कॉपी, आप इसमें कुछ ना बदलना चाहे तो मत बदलिए, सीधे ऐसे लिख दीजिए। तब आप दूसरे वाक्य का केवल आप एक्टिव वॉइस बना दीजिए। तो एक्टिव वॉइस बनाएंगे तो हिम का क्या हो जाएगा, ही। ट्राइंग टू कॉपी यानी कॉपी करते समय, कॉपी करने का प्रयास करते समय, करते हुए या करते समय द ही वाज काट, ठीक है, उसे पकड़ लिया गया। उसके बाद बाय the teacher, ऐसे कर दीजिए, ठीक है, कि मतलब trying to copy he was caught by the teacher, copy का नकल का प्रयास करते समय उससे अध्यापक के द्वारा पकड़ लिया गया था, he was caught by the. तो इस दोनों तरीके हैं, ठीक है। तो इस तरह से आपका सब्जेक्ट देखिए ही आ गया, क्योंकि नकल करते समय, क्योंकि वही नकल कर रहा था वही पकड़ लिया गया, दोनों सब्जेक्ट में ही, दोनों वाक्य में है, तो एक कॉमन लेके सब पार्टिसिपल से बनाया गया था।
इस तरह से आप दोनों तरीके से बना सकते हैं। Being Sunday morning, being Sunday the college was closed, तो इसमें क्या गलती है? तो देखिए दिन, महीना, समय, दूरी, मौसम, ये सब बताने के लिए हमेशा इट का प्रयोग होता है। बीइंग संडे माने रविवार होने के नाते द कॉलेज वाज क्लोज्ड, विद्यालय तो बंद था, दोनों सब्जेक्ट तो वही है नहीं, तो शनिवार दिन का नाम है तो इसके लिए सब्जेक्ट भी इट की जरूरत पड़ेगी। तो it being Sunday comma the college was closed, इस तरह से बन जाएगा। अगला है I watch the the rise sun, मैं निकल, निकलता हुआ सूर्य देखा। अब तो यहाँ गलती क्या है कि मतलब मैं देखा, क्या देखा, निकलता हुआ सूर्य, तो राइज में I N G लगा देंगे, राइजिंग सन, तो राइजिंग सन माने निकलता हुआ सूर्य होता है, ठीक है। तो नाउन है, नाउन की विशेषता बतला रहा है जो, उसको प्रेजेंट पार्टिसिपल में इस तरह से लिखा जाएगा, ठीक है। अगला है I saw a bird wounded, तो इसमें भी गलती क्या है कि अगर नाउन की विशेषता अगर कोई पास्ट, ठीक है, भूतकाल में कोई वर्ब जो है नाउन की विशेषता बतला रहा है तो उसको हम क्या कर देखते हैं, नाउन से पहले लिख देते हैं। तो आपके I saw a wounded bird हो जाएगा, बर्ड ला के लास्ट में कर दीजिए, मैं घायल हुआ पक्षी देखा, इस तरह से इसका अर्थ होगा। स्विमिंग ही वाज ड्राउंड, ठीक है, स्विमिंग में तैरते समय ही वाज ड्राउंड, उसे डुबा दिया गया था, ऐसा नहीं होगा, ऐसा किया जाएगा इसको कि जब वह तैर रहा था तब वह डूब गया, डूब गया, इस तरह से किया जाएगा। इसमें आपको क्या करना है, व्हाइल लगा देना, व्हाइल ही वाज, ठीक है, स्विमिंग, जब वह तैर रहा था, कामा ही वाज नहीं रहेगा, ही ड्राउंड, तब वह डूब गया, इस तरह से करें। या पहले भी ऐसे भी कर सकते हैं, he was, he drowned while he was swimming, तो ही वाज ड्राउंड नहीं, ही ड्राउंड, तो जब वह तैर रहा था तब वह डूब गया, इस तरह से कर लेंगे। एक्टिव वॉइस में लिखा जाएगा दूसरा वाक्य। अगला है mister Sharma is an officer retired, तो ऑफिसर रिटायर्ड नहीं होगा, is N का ए हो जाएगा, ऑफिसर लास्ट में, इज ए रिटायर्ड ऑफिसर हो जाएगा। मिस्टर शर्मा एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं, सेवानिवृत्त अधिकारी हैं। अगला being fine weather we he went out, अच्छा मौसम होने के नाते वह बाहर गया। तो यहाँ बीइंग है तो निर्जीव के लिए या प्राकृतिक चीज़ों के लिए दिन, महीने, समय, वर्षा, दूरी, ये सब बताने के लिए इट लगा देते हैं बीइंग्स पहले। It being a fine weather, ठीक, he went out. The sun setting माने सूर्य अस्त हो, होने पर द स्टार्स अपीयर, तारे दिखाई पड़े। तो यहाँ देखिए क्या दोनों वाक्य के जब सब्जेक्ट अलग रहता है, इंडेफिनिट टेंस, ठीक है, ये पास्ट, पास्ट इंडेफिनिट टेंस में रहता है, तो हम क्या करते हैं कि पहले वाले में दस सब्जेक्ट लिखने के बाद द सन जैसे लिख देंगे तो उसके बाद हैविंग लगा देंगे, तो उसके बाद सेट करेंगे, द सन हैविंग सेट, सूर्य अस्त होने के बाद, इस तरह से होगा, कामा द स्टार्स अपीयर, तारे दिखाई पड़े। तो अगला है हैविंग द सन सेट, सूर्य अस्त होने के बाद ऑल वेंट होम, सब घर गए। तो इसमें भी क्या है कि हैविंग सेट एक साथ रहेगा, द सन पहले हो जाएगा, तो the sun having set all went out. देखिए दोनों वाक्य के जब सब्जेक्ट अलग रहते हैं ना, तो हम क्या करते हैं, तो उसको हम पहले लिख देते हैं, उसके बाद हैविंग प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म करते हैं, फिर अगला वाक्य लिखते हैं, तो द सन हैविंग सेट हो जाएगा इस तरह से, ठीक है। जैसे इसमें द सन सेटिंग का द सन हैविंग सेट के उसी तरह से इसमें भी कर देंगे कि मतलब सूर्य अस्त होने के बाद ऑल वेंट होम, सभी घर।
आई होप समझ में आ गया होगा। ऐसे ही यूजफुल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर नहीं किए हैं, और घंटी भी दबा दीजिए बेल आइकन, ताकि समय से वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और अपनी ग्रामर आप हाई लेवल तक अच्छे से तैयारी कर लें। किसी भी एग्जाम के लिए या कंपटीशन के लिए आप, आपको कोई दिक्कत ना हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करिएगा।